Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग CHM Pondicherry T20 की बात करने वाले हैं, जो कि मैच होगा पौंडुचेरी वेस्ट इलेवन और पौंडुचेरी साउथ इलेवन के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान और वाइस कप्तानशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पीजी रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये टूर्नामेंट के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। इसके साथ साथ हम लोग यहाँ पर कोलकाता टी ट्वेंटी कवर कर रहे हैं, बिग बैश लीग कवर कर रहे हैं, जिम्बाब्वे वर्सेस श्रीलंका कवर कर रहे हैं, इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान कवर कर रहे हैं। सारे अच्छे मैचेस के वीडियो भी आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से ही telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच शाम को सात बजकर पंद्रह मिनट पर cricket association Puducherry C H M ground Puducherry में खेला जाएगा, जहां पर पिच रिपोर्ट की बात करें तो वैसे बैटिंग के लिए सही पिच है, रन्स ठीक ठाक बन रहे हैं यहाँ पर, एक सौ तीस चालीस एवरेज स्कोर बन सकते हैं। इवन यहाँ पर कई बार वन सिक्सटी, वन सेवेंटी भी बन जाता है, लेकिन एवरेज हम लोग यहाँ पर वन थर्टी, वन फोर्टी वन के चल सकते हैं। चेजिंग में यहाँ पर ज़्यादातर पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज है, तो टीम टॉस के पहले बल्लेबाजी करना पसंद करेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर पी डब्ल्यू इलेवन की। नौ मैच खेली है, जिसमें से तीन मैच जीती, चार मैच हारी और दो मैच बार डोनेट हुआ। ओपनिंग में यहाँ पर लोकेश पी और इनके साथ यहाँ पर प्रभाकरण बी ने ओपनिंग करवाया था। प्रभाकरण बी जो कि लास्ट में कहना तीन रन की, इसके पहले वाली मैच खेले नहीं थे, इनका कोई बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं है, तो इनको लेके जाना अभी के लिए रिस्की है। लेकिन लोकेश भी वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, हर मैच के अंदर से आपको बैटिंग से एडवांटेज देंगे। तीस, बाईस, तैंतीस और उनसठ जैसे स्कोर किए। निशांक इनकंसिस्टेंट है, लेकिन दो बार तैंतीस रन जरूर किए उन्होंने। ओवरऑल बत्तीस मैच के अंदर करीब बीस की एवरेज से चार सौ उन्नीस रन है। विकेट कीपिंग सेक्शन से अगर कोई चॉइस न मिले तो आप लोग इस प्लेयर को ले सकते हो। दिखेगा विकेट कीपिंग सेक्शन से राइट हैंडेड बैटिंग है। इसके साथ यहाँ पर आमिर जीसान, इनके बारे में मैंने आपको पहले दो वीडियो के अंदर भी बताया हुआ है कि ये जो प्लेयर है ना, ये पूरा यहाँ पर इन अनप्रेडिक्टेबल प्लेयर है, क्योंकि इनका पिछला टूर्नामेंट अगर आप लोग देखोगे तो वहाँ पर इन्होंने कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दिए थे। यहाँ पर हालांकि अभी तक कुछ खास किया नहीं था शुरुआत की तीन मैच के अंदर, यहाँ तक कि मैंने पहली मैच के अंदर इन इस प्लेयर को यहाँ पर मैंने कप्तान किया था। इसके बाद पिछली दो मैच की बात करें तो वहाँ पर भी एक मैच के अंदर मैंने कप्तान किया। तो यहाँ पर रिस्क ले सकते हो आप लोग कप्तान वाइस कैप्टनशिप का, लेकिन आखिरी मैच के अंदर हमने इनको लिया ही नहीं, जहाँ पर इन्होंने थर्टी रन किए। तो यहाँ पर वही कुछ बात है, इनको एज अ प्लेयर आप लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। प्लेयर काफ़ी तगड़ा है। इसके साथ यहाँ पर सतीश एस जो कि दिखेंगे आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से, तो सतीश एस और निशांक दोनों विकेट कीपिंग सेक्शन से दोनों ही इनकंसिस्टेंट है और दोनों ही अभी तक थर्टी प्लस की पारियाँ खेली हुई है। चॉइस आपके लिए।
विष्णु के जो कि छठे नंबर पर खेलते हुए भी बयालीस रन किए। ओवरऑल इस प्लेयर का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। बीस, तैंतीस, बयालीस जैसे स्कोर किया। आखिरी की ओवर्स के अंदर काफ़ी अच्छा खेलता है और कई बार यहाँ पर इन्होंने बड़े परफॉर्मेंस दिए हुए हैं। यहाँ से पिछली टूर्नामेंट के अंदर भी आप लोग देख सकते हैं कि कई कई बड़े परफॉर्मेंस दिखेंगे, लेकिन कंसिस्टेंट कंसिस्टेंसी मेंशन नहीं की, लेकिन यहाँ पर इन्होंने किया हुआ है। यहाँ पर दिक्कत वही आ रही है कि इनका जो बैटिंग ऑर्डर है ना, ये थोड़ा सा नीचे है। इसके साथ सैयद इस्माइल अहमद की बात करते हैं, जो कि पिछले तीनों मैच के अंदर कंसिस्टेंट विकेट निकाल रहे हैं राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ। तीन तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवाई है पिछली तीनों मैच के अंदर, जहाँ पर इनको एक एक सफलता मिली है। आगे भी आप लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। देश दीपक चौहान की बात करते हैं, जो कि पहली दोनों मैच के अंदर विकेट भी निकाली, इवन एक मैच के अंदर जैसे बैटिंग से भी इन्होंने सत्ताईस रन किए थे। पिछले दोनों मैच के अंदर की बात की जाए तो यहाँ पर एक मैच के अंदर बाईस रन किए, साथ में यहाँ पर चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट निकाला था। इसके अलावा यहाँ से बात करते हैं प्रभाकरण गोपाल कृष्णन की, जो कि हर मैच के अंदर ऐसे पूरी ओवर्स करवा रहे हैं। विकेट्स पिछली दोनों मैच के अंदर नहीं मिली, लेकिन शुरुआत की बात की जाए तो शुरुआत की पाँच मैच के अंदर लगातार विकेट निकालते हुए आए थे। तो ऐसे डेफिनेटली आप लोग इनको लेके जाना है, स्टार्टिंग में दिखेंगे। कृष्ण कुमार एस, ये थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल है। देखो यहाँ से भी इनके बारे में मैंने आपको बताया था, दो बार यहाँ पर बड़े परफॉर्मेंस दिए इन्होंने, तीन विकेट चार विकेट, लास्ट मैच के अंदर भी एक विकेट निकाला है, तो अभी के लिए इनको लेके जाना इंपॉर्टेंस हो गया है। बाकी मैंने हमेशा डिफरेंशियल पिक दी आपको फरहान इम्तियाज़ अहमद, जो कि कंसिस्टेंट ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहा है। दो विकेट निकाली थी इन्होंने पहले मैच के अंदर, दूसरे मैच के अंदर विकेट नहीं निकाली, लेकिन बैटिंग से तेईस रन किए और आखिरी यानी कि लास्ट मैच के अंदर भी तीन विकेट निकाली थी। भरोसा कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर फरहान इम्तियाज़ अहमद के ऊपर। इसके साथ हर्षित एस दिखेंगे, जिनकी लास्ट मैच के अंदर बैटिंग नहीं है। शुरुआत की बात की जाए तो शुरुआत की दो मैच के अंदर यहाँ पर तीन तीन विकेट निकाली हुई है। भरोसा पूरा कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर हर्षित एस के ऊपर। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है। स्टार्टिंग में यहाँ पर देश दीपक चौहान के साथ पी प्रभाकरण गोपाल कृष्णन, डेथ ओवर्स में यहाँ पर देश दीपक चौहान के साथ यहाँ पर सैयद इस्माइल अहमद ने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में दिए जाएंगे आपको। टेलीग्राम से जुड़े रहेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और आप लोग को उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। स्क्वाड में काफ़ी सारे बदलाव वगैरह होते रहते हैं, तो जो भी अपडेट रहेगी वो टेलीग्राम में मिलेगी। पौंडीचेरी साउथ इलेवन ने नौ मैच के लिए जहाँ से चार जीती, तीन हारी और एक दो मैच अबांडोनेड। ओपनिंग में अगर कार्तिक राजा, आ, कार्तिक कार्तिक राजा उदय नारायण के साथ यहाँ पर शिवा मुरुगन ने ओपनिंग करवाया। इंपॉर्टेंस दोनों रहेंगे, जहाँ से मैं कार्तिक राजा उदय नारायण को एज ए प्लेयर के साथ कप्तान वाइस कैप्टन सजेस्ट करूँगा। अच्छा प्लेयर यहाँ पर रेगुलर ओपनिंग भी करवा रहा है, ओवर्स भी करवा रहा है, विकेट भी निकाल रहा है और बैटिंग से भी यहाँ पर फिफ्टी एट ट्वेंटी जैसे स्कोर किए हुए हैं। शिवा मुरुगन कंसिस्टेंट है, लास्ट मैच के अंदर हालांकि जीरो के आउट हो गए, लेकिन इसके पहले उन्होंने forty three, thirty three, thirty one और फिफ्टी सेवन जैसे स्कोर किए हुए हैं। जूलियन जैकब लास्ट मैच के अंदर काफ़ी मैचेस के बाद खेले, जहाँ पर इन्होंने पाँच रन किए। हालांकि इस टूर्नामेंट के अंदर इन्होंने एक बार चौबीस रन जरूर किए हुए हैं। रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं, बाकी तो इनकंसिस्टेंसी दिखेंगी इनके परफॉर्मेंस के अंदर। उज्ज्वल एस गौड़ा जो कि पिछले दोनों मैच के अंदर ओवर्स भी करवा रहे हैं, इवन पहली मैच के अंदर भी ओवर्स करवाया था। देखो ये बंदे ने ना ओपनिंग भी करवाई, चौथे नंबर पर भी खेला और आठवें नंबर पर भी खेला। बैटिंग ऑर्डर कोई फिक्स नहीं है, तो इनको लेके जाना रिस्की है। जयशंकर भी रिस्की रहेंगे, हालांकि इन्होंने चौबीस रन जरूर किए थे लास्ट मैच के अंदर, आ, लेकिन ओवरऑल इस टूर्नामेंट के अंदर हाईएस्ट स्कोर इनका जो लास्ट मैच के अंदर किया हो, तो आगे भी आप लेके जाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। यहाँ से मैं मोहन दोसार को जरूर सजेस्ट करूँगा विकेट कीपिंग सेक्शन से लिटरली, क्योंकि ये जो प्लेयर है यहाँ पर वो आपको कंसिस्टेंसी से परफॉर्मेंस देता हुआ नजर आएगा। हालांकि इनकी शुरुआत अच्छी नहीं रही यहाँ पर, और पिछली टूर्नामेंट के अंदर भी देखा था हमने कि इनका इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा था, लेकिन इसके पहले वाली टूर्नामेंट के अंदर 50, 46, 49 जैसे स्कोर किए थे। भरोसा कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर मोहन दोसार के ऊपर। इसके साथ यहाँ पर विनय प्रताप सिंह इंपॉर्टेंस रहेंगे। लास्ट दोनों मैच के अंदर विकेट लेस रहे, लेकिन शुरुआत के दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट निकाली थी, वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इसके साथ यहाँ पर राजा राम, मतलब विजय आर विजय, इनका पूरा नाम है ऐसे विजय राजा राम है शायद। हर मैच के अंदर ऐसे विकेट निकालते हुए दिखेंगे दिखेंगे आपको बैटिंग सेक्शन से, लेकिन ओवर्स हर मैच के अंदर करवा रहे हैं। तो ऐसे डेफिनेटली आप लोग आर विजय को लेके जाएंगे। और बैटिंग भी अच्छी करवा लेता है, लेकिन बैटिंग से चांसेस मिले नहीं इनको, दो बार मिले थे जहाँ पर एक बार तीन रन एक बार दो रन किए थे। एम थमीज थमीजा रसन को तो लेके जाना रिस्की रहेगा, जेल में ट्राई करोगे। बाकी शिवशंकर की बात करते हैं, जो कि पिछली दोनों मैच की बात की जाए तो एक मैच के अंदर एक ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए विकेट लेस रहे थे, लास्ट मैच के अंदर यहाँ पर ओवर्स नहीं करवाए। बाकी यहाँ पर नारायण मोहन जी और लव कुमार, ये दोनों वेरी इंपॉर्टेंट पिक है। इस प्लेयर, इन दोनों प्लेयर को बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना है। इवन यहाँ पर नारायण मोहन जी को, नारायण लाल मोहन जी को आप लोग कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हैं। जिस तरह से इनका अभी तक का परफॉर्मेंस रहा है, दो बार चार विकेट, एक बार दो विकेट, एक बार विकेट लेस, और कुछ मैचेस के अंदर खेले नहीं। बाकी लव कुमार भी कंसिस्टेंट है और ये दोनों यहाँ पर स्टार्टिंग और डेथ में दोनों में गेंदबाजी करते हैं। स्टार्टिंग में लास्ट मैच के अंदर हालांकि लव कुमार के साथ आर विजय थे, डेथ ओवर्स में यहाँ पर लव कुमार के साथ यहाँ पर नारायण लाल मोहन जी थे। और इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में दिए जाएंगे। जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोग को उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग यहाँ पर एल निशांक को लेके जाएंगे। यहाँ से आपके पास चॉइस है, सतीश एस को आप लोग ले सकते हैं, दोनों चॉइस है, दोनों में से किसी एक को लेना है। ये चीज़ मैंने आपको वीडियो में भी बताई। इसके साथ यहाँ पर बैटिंग सेक्शन की बात करें तो लोकेश प्रभाकरन, इनके साथ यहाँ पर एम शिवा मुरुगन, इनके साथ यहाँ पर के उदय नारायण, इसके साथ यहाँ पर विजय राजाराम, इनके साथ यहाँ पर एस इस्माइल अहमद, सैयद इस्माइल अहमद हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर भी आप लोग इन दोनों प्लेयर में से किसी एक को जरूर ले सकते हैं, दोनों ही अनुभवी प्लेयर है, भरोसा कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर आर वी जयशंकर हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी यहाँ पर बात करें बॉलिंग सेक्शन की तो बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर हर्षित एस, इनके साथ यहाँ पर एफ इम्तियाज अहमद, नारायण लाल और लव कुमार हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग विजय प्रताप सिंह को ले सकते हैं अपनी टीम के अंदर। बाकी गोपाल कृष्णन, I think वो भी यहाँ पर रिस्क है, इनको ड्रॉप करना, तो I think हमें किसी एक प्लेयर के ऊपर रिस्क लेना पड़ेगा। यहाँ से हमें किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा। हम लोग यहाँ पर सैयद इस्माइल अहमद को ड्रॉप करते हुए यहाँ पर प्रभाकरण को ले रहे हैं। तो ये चीज़ है, यहाँ पर चॉइसेस मैंने आपको बता दी। टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान हैं हमारे यहाँ से उदय नारायण, वाइस कैप्टन यहाँ पर नारायण लाल है। इसके साथ ऑप्शंस की बात की जाए तो यहाँ पर रिस्क है यहाँ पर अदर प्लेयर्स के अंदर, लेकिन हर्षित एस और इनको मैं सजेस्ट करूँगा क्योंकि लास्ट मैच ओवर्स नहीं करवाई थी, बाकी ओवर्स करवाएगा तो दो तीन विकेट निकाल सकता है। इसके अलावा यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से तो I think Murugan choice बन सकते हैं। बाकी देखो टीम कुछ इस तरह से रहेगी। लाइनअप के बाद अगर कुछ चेंजेस रहेगा तो प्लेइंग इलेवन में चेंजेस रहेगा तो मेरी टीम के अंदर भी चेंजेस रहेगा। तो टीम जो भी रहेगी वो फाइनल आपको टेलीग्राम में मिलेगी, तो टेलीग्राम से जुड़िएगा क्योंकि वहीं पर ही आपकी मेरी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की टीम मिलने वाली है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो आपको लाइक करना है, शेयर करना है और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या? देखो करना कुछ नहीं है, सिंपल सी बात है। वीडियो को देख रहे हो, वीडियो को पूरा देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।